Cycle से office जाने पर मिलते हैं पैसे। current लगने से Insan Ki मौत क्यों होती है? expire दवाई खाने से क्या होता है? recharge plan हमेशा 28 दिन का ही क्यों होता है? इन सभी सवालों के जवाब पाने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा लास्ट तक। दोस्तों आपके पास भी स्मार्टफोन तो जरूर होगा और आप भी अपने मोबाइल का मंथली रिचार्ज तो करवाते होंगे, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि रिचार्ज की वैलिडिटी हमेशा 28 दिन की ही क्यों होती है, जबकि महीने में तो 30 या फिर 31 दिन होते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसके पीछे कंपनीज की मार्केटिंग स्ट्रेटेजी होती है। दरअसल कंपनी ऐसा करके ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाना चाहती है। लेकिन आप सोच रहे होंगे कैसे, तो चिंता मत करो, मैं आपको बताता हूँ। एक साल में 12 महीने होते हैं। अगर कंपनियां 30 दिन का recharge plan करती है तो हमें साल में 12 बार रिचार्ज करना होगा, लेकिन 28 दिन के हिसाब से हमें साल में 12 नहीं बल्कि 13 बार रिचार्ज करना होगा।
क्योंकि
28 दिन के हिसाब से हर महीने में 2 से 3 दिन बच जाते हैं और इन 2 से 3 दिनों को मिलाकर साल के 28 दिन होते हैं। यानी आपको साल में 12 रिचार्ज कराने के बाद भी 28 दिन का एक और रिचार्ज कराना होगा। तो दोस्तों जब भी हम बीमार पड़ते हैं तो हम सबसे पहले डॉक्टर के पास जाते हैं या फिर घर में रखी दवाई खाते हैं। लेकिन क्या होगा अगर घर में रखी दवाई एक्सपायर हो जाए और आप उसे खा लें। तो दोस्तों हर वीडियो की तरह इस वीडियो में भी हम आपसे गजब की नॉलेज शेयर करेंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एक्सपायर होने के बाद दवाइयों का असर कम होने लगता है और दवाइयों में जो केमिकल्स मौजूद होते हैं वह अलग अलग तरह की रिएक्शंस करना शुरू कर देते हैं, जिस कारण से दवाइयों में चेंजेस आ जाते हैं और साइड इफेक्ट्स होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ऐसे कुछ केसेस देखे गए हैं जिनमें expire Dawa खाने के बाद लोगों ने सिर दर्द, पेट दर्द, उल्टी जैसी शिकायतें दर्ज कराई। यदि आप गलती से कोई expire दवा खा भी लेते हैं तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। क्या आप जानते हैं बिजली का झटका लगने से Insan Ki मौत क्यों हो जाती है?
तो
दोस्तों हर वीडियो की तरह इस वीडियो में भी हम आपसे गजब की नॉलेज शेयर करेंगे, तो बने रहिए वीडियो में। दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि Insan के शरीर में लगभग 70% पानी होता है। जब Insan को current लगता है तब Insan के शरीर में मौजूद सारे पानी को current सोख लेता है। फिर शरीर में पानी न होने की वजह से खून गाढ़ा हो जाता है और खून का फ्लो होना कम हो जाता है। इस कारण से बॉडी के ऑर्गन्स काम करना बंद कर देते हैं और Insan की मौत हो जाती है। इलेक्ट्रिक शॉक की वजह से मौत होना, इसे इलेक्ट्रोक्यूजन कहते हैं।
Cycle से office जाने पर मिलते हैं पैसे। यह सुनकर थोड़ा अजीब जरूर लगा होगा, लेकिन हाँ यह सच है। दुनिया का एक ऐसा देश नीदरलैंड, जहां की सरकार ने वहां की कंपनियों को सख्त निर्देश दिए हैं cycle से office आने वाले कर्मचारियों को अतिरिक्त पैसे दिए जाएं।
कि
लेकिन आपके मन में यही सवाल होगा कि आखिर नीदरलैंड की सरकार ने ऐसा रूल क्यों बनाया। दरअसल साइकिलिंग का प्रचार होने की वजह से इन देशों की निर्भरता पेट्रोल और डीजल पर कम हो रही है और साथ ही साथ ग्लोबल वार्मिंग पे भी कंट्रोल होगा और लोग भी स्वस्थ हो रहे हैं, जिसकी वजह से वर्कर फ्रेश होकर काम करेंगे तो कंपनी की भी ग्रोथ होगी और जब कंपनी की ग्रोथ होगी तो देश की भी ग्रोथ होगी। इसी वजह से नीदरलैंड की सरकार ने यह रूल बनाया है, जो कर्मचारी cycle से office जाएंगे उन्हें अतिरिक्त पैसे मिलेंगे।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और एक सेकेंड निकालकर चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना।